Ranjit Singh Chautala चौधरी देवीलाल के पुत्र हैं। वो देवीलाल जिन्होंने भारत के पूर्व उप प्रधानमंत्री के रूप में दो बार देश की सेवा की। Ranjit singh एक शक्तिशाली राजनीतिक परिवार से ताल्लुक रखते हैं, जिन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया। Ranjit singh के चाचा साहिब राम सिहाग 1937 और 1946 में विधानसभा के सदस्य थे और उनके पिता देवीलाल उन्नीस सौ इक्यावन से राजनीति में थे। उनकी पत्नी का नाम श्रीमती इंदिरा सिहाग और बेटे का नाम गगनदीप सिहाग है। चौधरी रणजीत सिंह चौटाला भाजपा जजपा सरकार में बिजली और जेल मंत्री हैं। निर्दलीय होते हुए भी वे सशक्त और कद्दावर मंत्री हैं, जिनकी भाजपा मंत्रियों की तरह तूती बोलती है। ऐसी और भी छोटी बड़ी खूब सारी जानकारी मंत्री रणजीत सिंह चौटाला के बारे में आज के एसएनए में बताएंगे। नमस्कार, स्वागत है आपका एसएनए में। भारत आज का वो शो जो खबरों का विश्लेषण करता है, इसीलिए उसे स्पेशल न्यूज एनालाइज यानी कि एसएनए कहते हैं। राजनीतिक आगाज उन्नीस सौ सतासी में वे लोक दल के टिकट पर रोड़ी विधानसभा से सातवीं विधानसभा के विधायक चुने गए। उन्होंने Haryana के कृषि मंत्री के रूप में भी कार्य किया। तब उनके पिता चौधरी देवीलाल मुख्यमंत्री थे। 1990 में वे Haryana से राज्यसभा के सांसद भी चुने गए। उनके पिता उस समय भारत के उप प्रधानमंत्री थे। वे 2005-2009 में राज्य योजना बोर्ड Haryana के उपाध्यक्ष भी रहे। रणजीत चौटाला की अगर बात करूं, 2019 में उन्होंने रानिया विधानसभा से Haryana की 14वीं विधानसभा का चुनाव लड़ा और निर्दलीय विधायक के रूप में जीत हासिल की और मंत्री बने। जब खुली थी उनकी किस्मत, इकलौते निर्दलीय विधायक जो बने मंत्री। जी हां, नवंबर 2019 में Haryana कैबिनेट के गठन में रणजीत सिंह चौटाला की शानदार लॉटरी लगी थी। मनोहर लाल की नई कैबिनेट में शामिल होने वाले एकमात्र निर्दलीय विधायक थे रणजीत चौटाला। dushyant chautala के बाद मंत्री पद की शपथ लेने वाले चौटाला परिवार के दूसरे सदस्य रहे 2019 में। यानी कि भाजपा जजपा गठबंधन में जब कहीं ना कहीं संख्या बल कम पड़ रहा था तो रणजीत चौटाला भाजपा को समर्थन दे रहे थे। Ranjit singh Haryana की रानिया विधानसभा सीट से चुनाव जीतकर विधानसभा में पहुंचे थे। वे इस बार निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर जीते हैं। इन्होंने सबसे पहले भाजपा को अपना समर्थन दिया था, शायद मंत्री पद इसी का इनाम है। चौटाला परिवार से ताल्लुक रखने वाले रणजीत की रानिया में खास पहचान है। बता दें कि रणजीत चौटाला इससे पहले भी मंत्री रह चुके हैं, ऐसा नहीं कि वो पहली बार ही मंत्री बने हों। हालांकि इस बार वो लंबे अरसे के बाद कोई चुनाव जीते हैं। कांग्रेस से टिकट कटने पर वे निर्दलीय मैदान में उतरे और Haryana लोकहित पार्टी के गोविंद कांडा को 19,431 वोटों से हराया।
बत्तीस साल बाद फिर से साबित की अपनी काबिलियत। हरियाणा की राजनीति में चौटाला परिवार का बोलबाला रहा है, जैसा आप सबको पता है। 36 साल पहले उन्नीस सौ सतासी में पिता जननायक देवीलाल की सरकार में मंत्री बने थे रणजीत चौटाला। ranjit singh अब 35 साल के अपने पोते dushyant chautala के साथ सरकार की सबसे मजबूत धुरी नजर आ रहे हैं। एक ही विधानसभा में पांच विधायक बनाने का गौरव हासिल करने वाले देवीलाल परिवार पर मौजूदा गठबंधन सरकार का दारोमदार टिका हुआ है। वहीं ranjit chautala को dushyant chautala ने मंत्री बनाने में भी बड़ा योगदान दिया है। इस बात की भी चर्चाएं राजनीतिक हलकों में दबी जुबान में अक्सर होती है। ranjit singh chautala जहां मौजूदा मंत्रिमंडल में सबसे अनुभवी मंत्री के तौर पर है, नेता के तौर पर है, वहीं dushyant chautala बेशक उप मुख्यमंत्री के रूप में मंत्रिमंडल की टीम की उपकप्तानी कर रहे हों, लेकिन ranjit singh भी सबसे पुराने मजबूत स्तंभ होने के चलते गठबंधन सरकार में निर्णायक भूमिका में रहे हैं। उन्नीस सौ सतासी के बाद पहली बार देवीलाल परिवार के दो सदस्य एक साथ मंत्रिमंडल में शामिल हुए हैं। यानी कि आम बोलचाल की भाषा में कहें तो दो मंत्री चौटाला परिवार से उन्नीस सौ सतासी के बाद बने हैं। जब ranjit chautala हो गए थे कोरोना पॉजिटिव, 2020 अगस्त की ये बात है, जब 74 वर्ष के वो होते थे। हरियाणा विधानसभा के एक दिवसीय मानसून सत्र में उन्होंने हिस्सा लिया। सोशल डिस्टेंसिंग की अनदेखी करते हुए बड़ौदा उपचुनाव के लिए प्रचार भी उन्होंने किया। तभी उनकी तबीयत खराब होने की वजह से उनका कोरोना टेस्ट किया गया, क्योंकि तब कोरोना की लहर देश में थी। कोरोना पॉजिटिव वो हो गए थे, रिपोर्ट में ऐसा दावा किया गया, जिसकी घोषणा खुद मंत्री ranjit singh chautala ने ट्विटर पर लिखकर की थी। उन्होंने क्या लिखा था वो मैं आपको बता दूं। डॉक्टर की सलाह पर मैं होम क्वारंटाइन हो रहा हूं। मैं हाल ही में मुझसे मिलने वाले सभी लोगों से कोविड टेस्ट कराने का आग्रह करता हूं। मेरी तबीयत ठीक है। इससे पहले चौटाला साहब बिजली मंत्री बनते ही आए थे एक्शन में, यानी कि कहा जा सकता है कि जब वो कोरोना पॉजिटिव हुए थे उससे पहले जब वो मंत्री बने थे तो मंत्री बनते ही वो एक्शन में आ गए थे। उन्होंने कार्रवाई की थी, उन्होंने आश्वासन दिया था कि वो बिजली मंत्री के तौर पर अपने आप को साबित करके दिखाएंगे। ranjit chautala ने मंत्री बनते ही कहा था कि एक महीने में प्रदेश की बिजली व्यवस्था सुधार देंगे। उन्होंने यह भी कहा कि जो ऑफिसर सही से नहीं चलेगा वे उसे चलने नहीं देंगे। ranjit singh का कहना है कि वे भले ही नरम और शालीन स्वभाव के हैं, लेकिन जो ऑफिसर सही से नहीं चलेगा वे उसे चलने नहीं देंगे।
सिर्फ अफसरों को ही नहीं, परिवार को भी सुना चुके हैं खरी खरी। अगर आप सोचते हैं कि वो मंत्री होते हुए अपने अधिकारियों पर, अपने कर्मचारियों पर ही इतने सख्त है, तो आप गलत सोचते हैं। वो अपने परिवार को, चौटाला परिवार को भी खरी खरी सुना चुके हैं। ऐसा ही एक वाक्य मैं आपको बताता हूं। रणजीत चौटाला खरी खरी बातें कहने के लिए मशहूर हैं। उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनकी कही बात का कौन क्या मतलब निकालेगा। राजनीति में सही को सही, गलत को गलत कहना उनकी पहचान बन चुकी है। ऐसे खरे स्वभाव के व्यक्ति है रणजीत चौटाला। ऐलनाबाद उपचुनाव के नतीजों के बाद रणजीत चौटाला ने कहा है, कहा था कि चौधरी देवीलाल के परिवार का कोई सदस्य किसी खुशफहमी में ना रहे। उन्हें अगर वोट और पहचान मिली है तो वो स्वर्गीय देवीलाल की वजह से ही मिल रही है। रणजीत चौटाला अपने परिवार के सदस्यों के बीच चल रही लड़ाई से काफी आहत भी हैं, लेकिन किसी का समर्थन या विरोध कर वह विवादित नहीं होना चाहते, ऐसा उन्होंने कहा था। परिवार के लोग पहले भी चुने जाते रहे हैं, आगे भी चुने जाते रहेंगे, लेकिन भले ही उनका अपना कोई असर और प्रभाव हो, लेकिन इस सच्चाई को कतई नकारा नहीं जा सकता कि सभी को देवीलाल के किए कामों की बदौलत ही वोट मिलते हैं। यानी कि उन्होंने देवीलाल का जो आज तक प्रभाव है, जिसको हरियाणा की राजनीति में आज भी स्वीकार किया जाता है, उसको खुले मन से स्वीकार किया था। कांग्रेसी नेता भूपेंद्र हुड्डा की करते हैं आज भी इज्जत। रणजीत चौटाला पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बेहद करीबी रहे हैं। पार्टी छोड़ने के बावजूद वह हुड्डा की इज्जत करते रहते हैं। रणजीत चौटाला का कहना है कि कांग्रेस में आ, आज सिर्फ एक ही नेता है, वह है भूपेंद्र सिंह हुड्डा। यदि हुड्डा अकेले अपने दम पर भी चुनाव लड़े तो आज प्रदेश में 15 से 17 विधायक अकेले लाने का दम रखते हैं। प्रदेश अध्यक्ष कुमारी शैलजा का राज्य में, प्रदेश में कोई जनाधार या पहचान नहीं है। ऐलनाबाद के चुनाव में शैलजा जब गांव में जाती थी तो लोग पूछते थे कि यह महिला कौन है। यानी कि उन्होंने एक तरफ भूपेंद्र सिंह हुड्डा की तारीफ की और दूसरी ओर शैलजा को कमतर आंक दिया था। इसके बाद जब कहा राहुल गांधी ने किया कांग्रेस का बंटाधार, यानी कि वो कुमारी शैलजा ही नहीं खुद राहुल गांधी को भी लपेट चुके हैं। रणजीत चौटाला ने कहा था कि कांग्रेस की पार्टी की दुर्दशा के लिए राहुल गांधी ही जिम्मेदार है। चौटाला ने कांग्रेस की दुर्दशा पर राहुल गांधी को जिम्मेदार ठहराया था। उन्होंने कहा कि जिस पार्टी का सेनापति ऐसा हो उस पार्टी का हश्र ऐसा ही होता है। चौधरी ranjit singh chautala ने हरियाणा की कांग्रेस की स्थिति पर भी चिंता व्यक्त की थी। उन्होंने कहा था कि कांग्रेस की गलत नीतियों के कारण ही आज देश भर में कांग्रेस की ऐसी दुर्दशा है। कांग्रेस के कद्दावर नेता अब कांग्रेस को छोड़ रहे हैं।
abhay chautala की वजह से बेटे को लड़वाना पड़ रहा था जिला परिषद का चुनाव। बात करते हैं अक्टूबर 2022 की। बेटे द्वारा जिला परिषद का चुनाव लड़ने को लेकर बिजली मंत्री ranjit singh ने कहा था, यानी कि उनके बेटे चुनाव लड़ रहे थे जिला परिषद का, तब उन्होंने एक बयान दिया था, abhay chautala की एक गलती के चलते उनके परिवार को चुनाव लड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा है। उन्होंने कहा था कि यह शोभा नहीं देता कि चौधरी देवीलाल का परिवार पंचायत चुनाव लड़े। दरअसल अभय के बेटे करण चौटाला भी जिला परिषद का चुनाव लड़ रहे हैं और उन्होंने ranjit singh के परिवार को भी चुनाव लड़ने के लिए ललकारा था। ranjit singh बोले, कभी नहीं चाहा था कि बेटा छोटा चुनाव लड़े। उन्होंने बताया कि चौधरी देवीलाल बहुत बड़े आदमी थे, आज उनका परिवार जिला परिषद का चुनाव लड़े, यह उनके लिए अच्छी श्रद्धांजलि नहीं है। उन्होंने कहा कि उनके बेटे को तो abhay singh chautala की गलती के कारण मजबूर होकर चुनाव लड़ना पड़ रहा है, लेकिन किसी कारणवश वो चुनाव नहीं लड़ पाए थे उनके बेटे, तो उनकी ये इज्जत, ये साख बच गई थी। तो इसी तरह से कह सकते हैं कि चौधरी ranjit singh chautala ने हमेशा उसूलों का जीवन जिया और उसूलों की राजनीति की। उनके लिए उनके पिता का नाम, उनका मान सम्मान सबसे बड़ा है। इसी का झंडा लिए वह आज तक चल रहे हैं। अगर देवीलाल की विरासत का झंडा सच में कोई उठाए हुए है तो वो ओम प्रकाश चौटाला नहीं, ranjit singh chautala को कहा जा सकता है। इससे पहले आप मंत्री रणजीत के बारे कितना जानते थे हमें जरूर बताइए। कितना आज आपने जाना है वह भी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद एसएनए देखने वाले सभी दर्शकों का, और धन्यवाद करूंगा उन दर्शकों का जो लगातार हमारे चैनल Haryana Aaj को, भारत आज को प्यार देते हैं, लगातार सब्सक्राइब करते हैं। और दोस्तों निवेदन करूंगा, वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो एसएनए की आप पूरी सीरीज देख सकते हैं, जिसमें Haryana की राजनीति के सभी बड़े चेहरे, पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व मंत्री और वो नेता जो एक विवादित भी रहे हैं, उन सब की एसएनए की रिपोर्ट आप देख सकते हैं। आपका अपना चहेता मंत्री, आपका अपना चहेता नेता एसएनए की लिस्ट में जरूर है। सभी के बारे आप देखिएगा, एसएनए के प्ले लिस्ट में आप जा सकते हैं। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Haryana Aaj भारत आज के लिए एसएनए से यशपाल कंचन।